जैसा कि आपको पता है, भारतीय संविधान की जो आधारिक संरचना है यानी कि बेसिक स्ट्रक्चर, उसके दो प्रोमिनेंट पॉइंट्स समझे जा सकते हैं। पहला फेडरलिज्म और दूसरा पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी। आज ये दो बहुत ही बेसिक प्रिंसिपल्स चैलेंज्ड हैं, सुप्रीम कोर्ट में पिटिशंस पेंडिंग हैं और आप न्यूज़ में पढ़ ही रहे होंगे जो एक कंट्रोवर्सीज हैं आर्टिकल 200 और 201 से रिलेटेड। तो कंट्रोवर्सीज क्या है? हाल फिलहाल में फोर स्टेट गवर्नमेंट्स, जिनमें पंजाब, सेकंड तमिलनाडु, तीसरा केरला और चौथा तेलंगाना, ये चारों सरकारें सुप्रीम कोर्ट तक गई। और क्यों गई? क्योंकि आर्टिकल 131 के तहत सुप्रीम कोर्ट है गार्डियन ऑफ फेडरलिज्म। और इशू क्या है? इशू है dispute of centre and state relation. पर इस डिस्प्यूट का केंद्र बिंदु क्या है? इस डिस्प्यूट का केंद्र बिंदु है गवर्नर। अब गवर्नर की ऐसी क्या कार्य है या गवर्नर की ऐसी क्या शक्ति है जो इस संवैधानिक बहस को जन्म देती है? और वो दो चीजें हैं कि जब सम, जब राज्य की विधायिका यानी स्टेट लेजिस्लेचर कोई बिल पारित करती है तो अनुच्छेद 200 और 201 ये इफेक्ट में आते हैं और इसके तहत गवर्नर के पास कुछ शक्तियां होती हैं, जैसे कि कोई भी बिल जब लेजिस्लेटिव असेंबली पास कर देती है तो वो स्वतः कानून में परिवर्तित नहीं हो सकता। तो कानून में तभी परिवर्तित होता है जब एग्जीक्यूटिव अपना एसेंट देता है। तो कौन सा एग्जीक्यूटिव? यदि हम स्टेट लेवल पे बात करें तो गवर्नर, यदि हम यूनियन के लेवल पे बात करें तो प्रेसिडेंट। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये प्रावधान क्यों होता है, ऐसा क्यों होता है कि लेजिस्लेचर के द्वारा जो बिल पास किया जाए तो जरूरी क्यों हो जाता है कि जब तक एग्जीक्यूटिव उस पर एसेंट ना दे तब तक वो कानून नहीं बनता है। तो इसके संदर्भ में कई आधार प्रस्तुत किए जा सकते हैं।
इसमें एक आधार है the doctrine of checks and balances. तो चेक्स एंड बैलेंसेस एक इंपॉर्टेंट डॉक्ट्रिन है और इसका आधार ये है कि हो सकता है कि जो लेजिस्लेटिव असेंबली ने या पार्लियामेंट ने जो भी बिल पास किया हो वो पॉपुलिस्ट विजन के चलते हो, तो एक neutral head of the state, या अगर हम स्टेट लेवल पर बात करें तो गवर्नर, यूनियन लेवल पर बात करें तो प्रेसिडेंट, तो उसके अनुरूप एक सफिशिएंट टाइम और ओवरव्यू लिया जा सके। तो समस्या यहीं से आरंभ होती है और समस्या ये है कि देखा गया है कि गवर्नर के पास जो आर्टिकल 200 में पावर्स हैं, अब वो क्या पावर है? तो पहला, या तो गवर्नर तुरंत बिल को एसेंट दे दे, सेकंड, या बिल को रिजेक्ट कर दे। तो अब ये भी एक संवैधानिक मुद्दा है कि क्या पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में जो एग्जीक्यूटिव है, और हम जानते ही हैं कि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में एक होता है नॉमिनल हेड और एक होता है रियल हेड। तो रियल हेड कौन होगा? प्राइम मिनिस्टर या काउंसिल ऑफ प्राइम मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, या फिर स्टेट लेवल पर chief minister and council of minister. अब ये लोग रियल हेड क्यों होते हैं? क्योंकि हमने अकाउंटेबिलिटी का कॉन्सेप्ट, पार्लियामेंट्री अकाउंटेबिलिटी, तो parliament, lower house, elected house जो है वो इंस्टीट्यूशन ऑफ अकाउंटेबिलिटी होता है गवर्नमेंट को लेकर के। तो पार्लियामेंट के प्रति जो रिस्पॉन्सिबल है, जो उत्तरदायी है, जिससे पार्लियामेंट क्वेश्चन पूछ सकती है, वो होता है रियल एग्जीक्यूटिव। आप प्राइम मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर की बात कर सकते हैं। पैरेलली जो प्रेसिडेंट है और जो गवर्नर है, इनको हम नॉमिनल हेड की श्रेणी में रखते हैं। तो नॉमिनल हेड या टिट्युलर हेड या नेम सेक, जिनके पास रियल पावर नहीं होनी चाहिए। तो जहाँ तक यूनियन की बात है, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के द्वारा आर्टिकल 74 में चेंज किया गया और जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का कन्वेंशन है जिसमें ट्यूटुलर हेड के पास कोई रियल पावर नहीं होनी चाहिए, तो उस संदर्भ में परिवर्तन किया गया और बताया गया कि president shall act as per the aid and advice of the council of ministers. हालांकि फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के द्वारा प्रेसिडेंट को स्लाइटली आप या एक पार्शियल डिस्क्रिशन दिया गया, जिससे प्रेसिडेंट जो है वो अगर चाहे तो एडवाइस को एक बार पुनः रिकंसिडरेशन के लिए भेज सकता है, लेकिन चूंकि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी पार्लियामेंट में है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स पार्लियामेंट का हिस्सा है, इसलिए अल्टीमेट पावर किसके पास है? Council of minister. तो इस तरीके का जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करके स्थिति स्पष्ट की गई between the relationship of president and the chief minister and council of, uh, president and prime minister and the council of minister, ऐसा स्पष्टीकरण स्टेट लेवल पर नहीं किया गया। हालांकि 1974 में एक बहुत महत्वपूर्ण केस आया, शमशेर सिंह केस, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये बताया कि जो प्रेसिडेंट की पावर है और गवर्नर की पावर है, ये एक दूसरे के पैरेलल पावर्स हैं, एक जैसी पावर है, समरूप पावर है, सिमेट्रिकल पावर है और दोनों ही कॉन्स्टिट्यूशनल हेड हैं। और कॉन्स्टिट्यूशनल हेड हैं क्यों? क्योंकि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी यही बताती है। पर फिर भी हम देखते हैं कि जो गवर्नर या स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन के लेवल पर वो क्लैरिटी नहीं लाई गई या वो क्लैरिटी एग्जिस्ट नहीं करती है। तो सबसे पहले गवर्नर की जो पावर्स हैं या गवर्नर की जो भूमिका है उसके समझने के लिए एक महत्वपूर्ण आर्टिकल है आर्टिकल 163। तो आर्टिकल 163 ये बताता है कि governor should act as per the aid and advice of the council of ministers headed by the chief minister. पर साथ ही ये भी बताता है except in a situation where governor can act as per his discretion.
यानी कि स्पष्ट रूप से गवर्नर को कुछ डिस्क्रिशनरी पावर्स दी गई। अब प्रश्न उठता है डिस्क्रिशनरी पावर्स क्या होती हैं, या हम उसको कह सकते हैं विवेका अधिकार, यानी कि जहां पर जो टिटुलर हेड है, चाहे प्रेसिडेंट हो या गवर्नर है, वह अपने विवेक के अनुसार अपना स्वतः संज्ञान लेकर के अपना डिसीजन ले सकता है और ऐसा जरूरी नहीं है या उसके ऊपर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एडवाइस मानना बाध्य नहीं है। तो जब भी गवर्नर से संबंधित कंट्रोवर्सीज हमारे सामने आती हैं तो जो सबसे बड़ा कंट्रोवर्शियल मुद्दा उठता है वो गवर्नर की डिस्क्रिशनरी पावर्स को लेकर के, यानी कुछ ऐसी परिस्थितियां जहां पर गवर्नर ना तो कंसल्टेशन करे और पूरी तरीके से अपने अनुरूप डिसीजन ले। तो मैंने कंसल्टेशन शब्द क्यों स्पेशली यहाँ पर रखा, क्योंकि गवर्नर को कॉन्स्टिट्यूशन के अंतर्गत कुछ स्पेशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी दी गई हैं। तो जब जहां पर भी कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है गवर्नर की स्पेशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, वहां पर कंसल्टेशन होता है लेकिन बाइंडिंग नहीं होता। लेकिन जहां पर डिस्क्रिशनरी पावर्स लिखी गई हैं वहां पर कंसल्टेशन की भी आवश्यकता नहीं है। तो प्रश्न ये है कि क्या in a country with a written constitution, जहां पर रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है, फेडरलिज्म है, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है, वहां पर डिस्क्रिशनरी पावर्स का स्कोप होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। तो मैं ये बताना चाहूंगी कि हमको डिस्क्रिशनरी पावर्स और आर्बिट्ररी पावर्स इनको अलग-अलग तरीके से देखना चाहिए। यानी कि आर्बिट्ररी एक्सरसाइज ऑफ पावर वो एक्सरसाइज ऑफ पावर है जिसमें ऐसा लगे कि कोई एक्शन मैलाफाइड इंटेंशंस के साथ किया गया हो, एक्स्ट्रानियस कंसिडरेशंस के साथ किया गया हो, और जिस व्यक्ति ने उस पावर का उपयोग किया है उस व्यक्ति ने विवेक या तर्क का प्रयोग नहीं किया। वहीं डिस्क्रिशनरी पावर यानी एक आप अपने विवेक का अधिकार रखते हैं। इवन जब पंछी कमीशन जो सेंटर स्टेट रिलेशन पर सेटअप किया गया था, पुंछी कमीशन, उन्होंने काफी विस्तार से ये डिस्टिंक्शन किया कि किस तरीके से डिस्क्रिशनरी पावर्स और आर्बिट्ररी पावर्स एक दूसरे से काफी भिन्न हैं। रहा बात डिस्क्रिशनरी पावर होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए या हमारे संविधान में क्यों है, क्योंकि कभी भी गवर्नेंस में कुछ अनएक्सपेक्टेड सिचुएशंस आ सकते हैं, वहां पर डिस्क्रिशनरी पावर का यूज करना आवश्यक हो जाता है, क्योंकि आप हर परिस्थिति को पहले से ही विजुअलाइज करके नहीं लिख सकते हैं। यानी अल्टीमेटली जो भी कॉन्स्टिट्यूशन है वो केवल रिटन रूल से नहीं चलता है, कॉन्स्टिट्यूशन प्राइमरली अनरिटन रूल से चलता है। तो अनरिटन रूल क्या होता है, जिसको आप कहते हैं कन्वेंशंस। कन्वेंशंस यानी कि स्वस्थ परंपराएं, और किसी भी कॉन्स्टिट्यूशनल डिग्निटरी से ये अपेक्षित है कि वो संविधान की जो मोरालिटी है, जिसको कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म या रूल ऑफ लॉ कहा जाता है, वो उसका पालन करे। और समस्याएं तब खड़ी होती हैं जब कॉन्स्टिट्यूशनल डिग्निटरीज या तो इस तरीके का कार्य नहीं करते जो कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी के अनुरूप हो, या ऐसा भी हो सकता है कि वह इस बात को कम्युनिकेट करने में असक्षम है कि उनका जो एक्शन है वो कॉन्स्टिट्यूशन के अनुरूप है। तो कुल मुद्दा ये है, ऐसा कहा जाता है कि पॉलिटिक्स में परसेप्शन ज़्यादा मैटर करता है फैक्ट्स की तुलना में। तो कोशिश ये भी करनी चाहिए कि जो परसेप्शन भी गलत ना बने और लोगों का जो व्यवस्था में विश्वास है वो खत्म ना हो। इसीलिए अंग्रेजी में एक कहावत है, क्या कहावत है? कहावत ये है कि Caesar's wife should be above suspicion, यानी जो लोग पब्लिक स्फीयर में हैं उनकी एक्टिविटी ऐसी नहीं होनी चाहिए जिससे कोई उंगली उठा सके या ऐसा कोई भी क्वेश्चन उठ सके। खैर, भारत में जो गवर्नर का पद है उस पर जो कंट्रोवर्सी है वो होना अब लगभग एक रूटीन सी चीज बन गई है और इसका आरंभ शुरू से ही हो चुका है। और इन सब के केंद्र में जो सबसे बड़ा मुद्दा है मेरे अनुसार वो कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी का अभाव है और डिस्क्रिशनरी पावर जो कॉन्स्टिट्यूशन में दी गई है उसका जो एक्सरसाइज है वो कलरेबल ढंग से करना रादर देन संवैधानिक ढंग से करना, समस्या यहाँ पर खड़ी होती है। तो समस्या संवैधानिक से बढ़कर समस्या जो है वो नैतिकता की समस्या है।
तो अब हम वापस आते हैं कि गवर्नर की संविधान में आखिर भूमिका क्या है, यह पोस्ट है क्यों? तो दो चीजें हैं। जैसा हमने पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी यूनियन लेवल पे एडॉप्ट की, तो हमने स्टेट लेवल पर भी एडॉप्ट की। और दूसरा जो पेचीदा मामला है वो ये है कि इंडिया ने एडॉप्ट किया कोऑपरेटिव फेडरलिज्म। अब कोऑपरेटिव फेडरलिज्म क्या है? जहां पर सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट्स दो पूरी तरीके से स्वायत्त ऑटोनोमस सरकारें नहीं हैं, वरन ये एक दूसरे से इंटरलॉकिंग की स्थिति में हैं। इसके साथ साथ एक महान और एक बहुत प्रसिद्ध राजनीतिक विश्लेषक हैं पॉल ब्रास, और पॉल ब्रास ने ये लिखा है कि जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है या जो हमारा आरंभ हुआ वो बहुत ऑप्टिमिज्म के एनवायरनमेंट में नहीं हुआ, उल्टा ट्रिपिडेशन या एक भय के एनवायरनमेंट में हुआ। तो जब संविधान बना, पार्टीशन और रीजनल और एस्पिरेशंस तथा इंसर्जेंसीज चल रही थी, इसलिए एक ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया जिसमें सेंटर को कुछ एक्स्ट्रा पावर्स दी गई कंट्रोल करने के लिए, और जो गवर्नर की इंस्टीट्यूशन है उसे विजुअलाइज किया गया, ना केवल एक linch pin of cooperative federalism जैसा कि सरकारिया कमीशन बताते हैं, उसके साथ साथ as a long arm of centre at the state level, और अ लॉन्ग आर्म, एक लॉन्ग आर्म है जिसके अंदर एक आयरन हैंड है, a velvet glove but inside the iron hand, यानी कि कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की संस्था की तुलना में किस तरीके से एक बार्गेनिंग का इंस्ट्रूमेंट या एक कंट्रोल और डोमिनेशन का इंस्ट्रूमेंट गवर्नर का पद बन सकता है, इसकी काफी संभावनाएं रही हैं। तो हमें इस कॉम्प्लेक्सिटी को भी काफी समझना होगा कि आज भी हम ये कह सकते हैं कि भारत में इंटरनल सिक्योरिटी इश्यूज हैं और एक तरीके से डिफरेंट स्टेट्स के लेवल पर हमें विजिलेंस की ज़रूरत होती है। पर यह भी आवश्यक है कि केंद्र सरकार जब इन संवैधानिक इकाइयों के का प्रयोग करती है तो प्रयोग ऐसा नहीं होना चाहिए जो कोई भी प्रश्न चिन्ह लगे और किसी भी प्रकार का एक कह सकते हैं कि जो वैधता है, जो लेजिटिमेसी है, उसके ऊपर प्रश्न हो। अब मैं आती हूँ सबसे रीसेंट कंट्रोवर्सी पर। अब रीसेंट कंट्रोवर्सी क्या है? अभी हाल फिलहाल में ही माननीय जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, तो उन्होंने पंजाब के संदर्भ में जो पंजाब के गवर्नर हैं मिस्टर बनवारी लाल जी, तो उनका जो एक कृत्य है जिसमें उन्होंने स्टेट गवर्नमेंट के कुछ जो बिल्स थे उनको रिजर्व करके रखा हुआ था और खासकर वो कुछ ऐसे बिल्स थे जिनको आप मनी बिल या फाइनेंशियल मैटर से रिलेट कर सकते हैं। तो इस संदर्भ में हालांकि सुप्रीम कोर्ट का ऐसा कोई जजमेंट नहीं आया है, लेकिन फिर भी एक इंडिकेशन दिया गया है और उस इंडिकेशन में ये बताया गया है कि गवर्नर जो है वो टिटुलर हेड है और गवर्नर को इस तरीके से कार्य नहीं करना चाहिए कि जो स्टेट लेवल पर इलेक्टेड गवर्नमेंट है वो पूरी तरीके से इर्रेलेवेंट हो जाए और डिफंक्ट हो जाए। यानी कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि parliamentary democracy at state level becomes meaningless. हालांकि चूंकि इस तरीके के पेटिशंस तेलंगाना, पंजाब, इसके साथ साथ तमिलनाडु और केरला से भी आए हैं, तो ऐसा हो सकता है कि इस संदर्भ में जो जुडिशरी है कोई एक क्लैरिटी हमें प्रदान करे और जिससे कि इस तरीके की जो कंट्रोवर्सीज हैं वो शायद फ्यूचर में ना आए। तो देखना होगा कि फाइनली इस मुद्दे पर जुडिशरी क्या रुख लेती है। अब अगर हम मुद्दे की बात करें तो सबसे बड़ी समस्या ये है कि जब कोई भी बिल है, या तो गवर्नर उसे एसेंट दे देता है या फिर गवर्नर उस पर वीटो यूज करे। लेकिन जहां से मैंने डिस्कशन की शुरुआत की थी, तो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में जो एब्सोल्यूट वीटो है उसका उपयोग एक तरीके से करना बहुत ही कोई यूनिक परिस्थिति है तभी करना चाहिए। भले गवर्नर के संदर्भ में उस तरीके का प्रावधान नहीं है जैसा कि प्रेसिडेंट में, फिर भी गवर्नर को पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के बेसिक प्रिंसिपल्स को देखते हुए जो भी एक्शन लेना चाहिए और एब्सोल्यूट वीटो का स्कोप नहीं होना चाहिए।
अब प्रश्न आता है गवर्नर के द्वारा जो बिल रिजर्व किया जाता है। अब समस्या है कि जो बिल रिजर्व किया जाता है, ऐसा देखा जाता है कि 10-10, 15-15 बिल रिजर्व हो गए और उन रिजर्व्ड बिल्स पर कोई एक्शन ही नहीं हुआ। तो उससे एक लाजमी है आप इस बात को कहें कि कुछ इंपॉर्टेंट बिल्स हो सकते हैं जो एक स्टेट गवर्नमेंट चाहती है और आप उसको रोक देते हैं। ये भी हो सकता है। समस्या ये नहीं है कि आप बिल को रोकते हैं, बट समस्या ये है कि किस कारणवश वो बिल को रोके गए हैं। ऐसा भी देखा गया है कि लगभग वैसा ही बिल एक स्टेट का पास कर दिया गया है और दूसरे स्टेट को रोक दिया गया है। तो यही कुछ मुद्दे हैं कि ये जो चारों सरकारें हैं ये बार बार सुप्रीम कोर्ट का द्वार खटखटा रही हैं, क्योंकि इनके अनुसार न केवल फेडरलिज्म वरन पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी भी एक कटघरे में खड़ी होती है इस तरीके की कार्यवाही को देखते हुए। तो अब इशू ये है कि जब गवर्नर किसी बिल को रिजर्व करता है, समस्या ये है कि उसका कोई टाइम लिमिट डिफाइन नहीं है कि उस वो कितने समय तक या कितने समय के बाद उस बिल को अपना एक डिसीजन दे। अब गवर्नर जिस बिल को रिजर्व करता है, यानी जिस पर अपना एसेंट नहीं देता है या एब्सोल्यूट वीटो यूज नहीं करता है, तो ऐसी परिस्थिति में गवर्नर क्या कर सकता है? या तो गवर्नर यदि वो ऑर्डिनरी बिल है तो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को वापस दे दे और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली इसे पुनः पारित कर दे। अब दूसरा ये भी हो सकता है कि गवर्नर उसे सीधे प्रेसिडेंट के कंसिडरेशन के लिए दे दे, और ऐसा भी हो सकता है कि, कि वो जो पर्टिकुलर बिल है उसको गवर्नर ने स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में भेजा, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली उसे फिर वापस गवर्नर तक भेजती है, लेकिन जैसा कि यूनियन लेवल पर है कि फिर प्रेसिडेंट को अपना एसेंट देना होता है, लेकिन गवर्नर उसके बाद भी उस बिल को प्रेसिडेंट के लिए रिजर्व कर सकता है। और प्रेसिडेंट कितने टाइम फ्रेम में उस पर अपना डिसीजन दे, इसके बारे में भी कॉन्स्टिट्यूशन कोई टाइम लिमिट को प्रेस्क्राइब नहीं करता है। तो इसमें फिर एक अननेसेसरी के डिलेज होते हैं और सेंटर और स्टेट के बीच में जो एक ट्रस्ट होता चाहिए गवर्नेंस के लिए, जिससे कि एक गुड गवर्नेंस हो सके, लोगों के कार्य भली भांति हो सके, तो वो जो ट्रस्ट है वो ट्रस्ट डेफिसिट बन जाता है और एक अननेसेसरी का एक विवाद खड़ा उठता है।
तो साथ ही साथ हमें ये भी समझना है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है तो उस कॉन्स्टिट्यूशन में आप हर चीज को लिख नहीं सकते हैं। तो जो भी डिग्निटरीज हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशंस को देखते हुए और उनका जो भी निर्णय है वो पार्टी हित से ऊपर जा करके राष्ट्र हित को देखते हुए होना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि आ, सुप्रीम कोर्ट और गवर्नर किस हद तक सुप्रीम कोर्ट गवर्नर की जो डिस्क्रिशनरी पावर्स है उन पर जुडिशियल रिव्यू कर सकता है। तो अवश्य कर सकता है। आधार क्या है? पहला तो जुडिशियल रिव्यू ही एक बेसिक स्ट्रक्चर है। दूसरा आधार क्या है? फेडरलिज्म एक बेसिक स्ट्रक्चर है। तीसरा आधार ये है कि जो डिस्क्रिशनरी पावर्स हैं, जैसा कि माननीय न्यायालय ने बताया नबाम रेबिया जो केस था उसमें 2016 में आ, सुप्रीम कोर्ट ने ये बताया कि जो डिस्क्रिशनरी पावर्स हैं वो beyond the scope of judicial review नहीं है। क्यों? क्योंकि डिस्क्रिशनरी पावर आर्बिट्रेरी नहीं हो सकती। अक्सर एक प्रश्न उठता है आर्टिकल 361 को लेके। तो आर्टिकल 361 क्या है? जिसमें गवर्नर और प्रेसिडेंट को इम्यूनिटी है। क्यों? क्योंकि ये दोनों टिटुलर हेड है, इसलिए ये अपने कॉन्स्टिट्यूशनल या ऑफिशियल रोल को देखते हुए किसी भी न्यायपालिका के प्रति उत्तरदायी नहीं होते हैं। परंतु फिर भी क्या सुप्रीम कोर्ट प्रेसिडेंट या गवर्नर इनके एक्शंस को रिव्यू कर सकता है? तो इसको लेकर के एक इंपॉर्टेंट केस है रामेश्वर प्रसाद केस 2006 का केस है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने बताया कि आर्टिकल 361 के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट भले गवर्नर के खिलाफ कोई डायरेक्शन नहीं दे सकता है और गवर्नर के पास इम्यूनिटी है, पर उसका जो एक्ट है वो कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है या नहीं है, इसका तो निर्णय किया जा सकता है। इसके साथ साथ एस आर बोम्मई केस है 1994 का, जो फेडरलिज्म की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये बताया है कि जो फेडरलिज्म है वो बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है। अब जब सुप्रीम कोर्ट फेडरलिज्म को इंटरप्रेट करती है तो सुप्रीम कोर्ट का दृष्टिकोण क्या रहता है? तो सुप्रीम कोर्ट का दृष्टिकोण हमेशा से यही रहा है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एक ऑर्गेनिक डॉक्यूमेंट है, यानी कि जिस तरीके की परिस्थितियों की आवश्यकता है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन फ्लेक्सिबल इनफ है फेडरेशन के होते हुए, और उन्हीं परिस्थितियों में राष्ट्रहित में जो भी बेस्ट निर्णय है, बेस्ट डायरेक्शन ऑफ थिंकिंग है उस अनुसार हम डिसीजन ले सकते हैं। तो आप जो भी इस प्रश्न को पढ़ना चाहते हैं, आपके लिए मैं कुछ पॉइंट्स बताती हूँ। आप सबसे पहले ये समझें कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का स्वरूप क्या है, फेडरलिज्म क्या है, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को आप समझें। सेकंड, आप समझें कि गवर्नर की इंस्टीट्यूशन का स्वरूप क्या है, और जो सबसे विवादित मुद्दा है आर्टिकल 163 को आप पढ़ें, इससे संबंधित इंपॉर्टेंट जजमेंट्स आप पढ़ें, जिसमें शमशेर सिंह केस आप पढ़ें, नबाम रेबिया केस पढ़ें और उस रूलिंग को आप समझें। आप पुंछी कमीशन को पढ़ें, जिसमें आप ये जान सकते हैं कि डिस्क्रिशनरी पावर्स और आर्बिट्ररी पावर इनको कैसे अलग किया गया है। इसके अतिरिक्त आर्टिकल 200 और 201 को पढ़ें, कुछ प्रैक्टिसेस देखें कि किस तरीके से आर्बिट्ररी ढंग से इस पावर का उपयोग किया गया। साथ ही साथ आप देखें कि वर्तमान में जो भी सरकारें हैं वो जो सुप्रीम कोर्ट तक गई हैं वो वो सरकारें हैं, वो उन दलों की सरकारें हैं जो केंद्र में जो दल है उससे भिन्न है। तो क्या भारत में सेंटर स्टेट रिलेशन कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल से बढ़कर पॉलिटिकल है, और क्या पार्टी पॉलिटिक्स भी इसका एक एंगल है? फिलहाल जो एक प्रस्ताव बार-बार आ रहा है कि जो भारत में पॉकेट वीटो है जो काफी वाइड है, क्या एक निश्चित समय निर्धारित किया जाए जिसमें प्रेसिडेंट या गवर्नर अपना एक डिसीजन लें, चाहे वो बिल को वापस भेजना चाहते हैं या वो बिल को रिजेक्ट करना चाहते हैं। कुछ सेंटर एंड स्टेट रिलेशंस के आप रिकमेंडेशंस पढ़ें, जैसे सरकारिया कमीशन जो 1988 में इन्होंने रिकमेंडेशन दिया कि यस उसमें हमको एक टाइम लिमिट फिक्स करनी चाहिए। इसी तरह National Commission for Review of the Working of Constitution year 2000, उसने भी इस एक टाइम लिमिट को प्रिस्क्राइब करने का बात की है। इसके अतिरिक्त अभी हाल फिलहाल में डीएमके के एक सदस्य इन्होंने एक प्राइवेट मेंबर बिल लाया और उसमें ये प्रस्ताव रखा गया कि जो गवर्नर की पावर्स हैं उनको लिमिट किया जाए। इसके साथ साथ मैं ये भी सुझाव देती हूँ कि आप सुप्रीम कोर्ट के दो इंपॉर्टेंट जजमेंट्स देखिए। एक 1962 का जजमेंट है पुरुषोत्तम नाम्बियार केस का, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने टाइम लिमिट के संदर्भ में अपना बयान, अपना जजमेंट दिया है, और एक 1973 का इंपॉर्टेंट केस है दुर्गा दुर्गापद Ghosh versus state of West Bengal, जिसमें भी इस मुद्दे को देखा गया है। बाकी हम सभी वेट करेंगे माननीय न्याय, न्यायपालिका का, सुप्रीम कोर्ट का, कि सुप्रीम कोर्ट किस तरीके से इस मसले का हल निकालता है, क्योंकि भारत के ये जो संवैधानिक इतिहास है उसमें जो गवर्नर की इंस्टीट्यूशन है वो आरंभ से ही काफ़ी विवादों में रही है और शायद जो एक फ्यूचर को देखते हुए अच्छा नहीं है। तो different branches of government if they act in the real spirit of cooperative federalism, ऐसा ही हम सभी भारत के लोगों की इच्छा है। हम सभी भारत के लोग यही कामना करते हैं और आशा करते हैं कि जल्द ही जल्द इस समस्या का एक क्लियर व्यू हमारे सामने आएगा। धन्यवाद।